आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ultratech cement के Q2 FY24 results के बारे में। जैसे ही कंपनी ने कल अपना रिजल्ट अनाउंस किया तो ये जो स्टॉक प्राइस था कंपनी का वो 3% अप आ चुका था एंड डे लोस से अगर हम देखें तो लगभग 4% का जंप इस स्टॉक ने दिखाया था कल के ट्रेडिंग पीरियड में। तो बात करते हैं Results के बारे में, कैसे रहे Results, तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट 69% से बढ़कर 1281 करोड़ पे आ चुका है इस क्वार्टर में as compare to the previous Q2, मतलब Q2 FY23 से अगर हम कंपेयर करें तो ईयर एंड ईयर बेसिस पे जो रेवेन्यू ग्रोथ रहा है वो 15% के करीब था एंड कंपनी ने मोर देन 16,000 करोड़ का रेवेन्यू इस क्वार्टर में जनरेट किया है। एबिडा भी काफ़ी स्ट्रांगली ग्रो हुआ है, 35% का एबिडा ग्रोथ देखने को मिला है एंड मार्जिन के तरफ भी काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। ऑब्वियसली जब रेवेन्यू से ज़्यादा अगर एबिडा में ग्रोथ है तो जाहिर सी बात है कि मार्जिन भी इंप्रूव हो रहे हैं। 249 बेसिस पॉइंट से ये मार्जिन यहाँ पे इंप्रूव हुआ है एंड इसका मेन रीज़न तो कॉस्ट का ही है कि लास्ट एफ वाई ट्वेंटी थ्री में जब हम देख रहे थे कि सभी कंप-, सीमेंट कंपनीज के जो कॉस्ट थे वो बहुत ज़्यादा आए थे, तो अभी कहीं ना कहीं करेक्शन दिख रहा है। एंड अभी अगर हम देखें कि कैसे, अ, ये प्लान आउट स्पैन आउट हो रहा है तो मार्जिन्स के रिकवरी बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे एक, अ, फैक्टर प्ले, प्ले आउट करेगी। Q one F Y twenty four से अगर हम कंपेयर करें, क्यू ओ क्यू रिजल्ट जब हम कंपेयर करें तो सारे नंबर्स रेड में दिखेंगे आपको। एंड इसका ये रीज़न है कि एक तो, अ, जो डिमांड है वो काफ़ी साइक्लिकल होती है। क्यू, क्यू टू में जब मानसून का पीरियड होता है तो सीमेंट की डिमांड कम हो जाती है बिकॉज कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ में एक स्लो डाउन देखने को मिलता है। एंड क्यू टू में फिर सभी सीमेंट कंपनीज, वो पैन इंडिया कोई भी सीमेंट कंपनी वो अपना शेड्यूल्ड मेंटेनेंस एक्टिविटीज़ को कैरी आउट करने लग जाती है। तो क्यू टू में उस व-, उस वजह से जो कॉस्ट है वो भी ज़्यादा आती है बिकॉज मेंटेनेंस का सारा जो कॉस्ट आता है वो क्यू टू के क्वार्टर में ही डेबिट हो, हो जाता है पी एंड एल को, तो उस वजह से मार्जिन पे एक थोड़ा सा डिक्लाइन यहाँ पे देखने को मिलता है। इसी वजह से जो हमारे, अ, मार्जिन रहे जो 18.17% था Q one F Y twenty four में, वो 16.97% पे आ चुके हैं। जो नेट प्रॉफिट मार्जिन है कंपनी ने Q two F Y twenty four में 8% का नेट प्रॉफिट मार्जिन रिकॉर्ड किया था। अगर हम नंबर्स की बात करें कि volumes कैसे, अ, ग्रो हुए तो ग्रे सीमेंट जो डोमेस्टिक, अ, सेल हुआ है, जो कंपनी का मेजर, अ, एरिया है जहाँ पे जहाँ से सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आता है, तो, Sale of grey cement in India, तो वो 15% ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिली है ग्रे सीमेंट में। उसके साथ साथ जो ओवरऑल सेल्स volumes है तो वो भी 15% से ग्रो हुआ है इंडिया में। जो सीमेंट एक्सपोर्ट और क्लिंकर सेल्स जो होते हैं तो वो 59% से बढ़े on a year on year basis. जो कंपनी के ओवरसीज एसेट्स है तो वहाँ पे से जो उनको रेवेन्यू जनरेट हुआ है वो 22% से बढ़ा है ड्यूरिंग द ईयर। सो अगर हम कंसोलिडेटेड बेसिस पे जो सेल्स volumes है उसका ग्रोथ देखें तो 16% का वाई वाई ग्रोथ हुआ है एंड 26.69 मिलियन टन्स का volumes कंपनी ने Q two F Y twenty four में सेल किया है। तो मार्जिन्स की बात करें तो मार्जिन्स थोड़े से डिक्लाइनिंग ट्रेंड पर दिख रहे हैं। Q two F Y twenty two में ट्वेंटी फोर परसेंट के मार्जिन्स हुआ करते थे। एफ वाई ट्वेंटी टू में नॉर्थ ऑफ ट्वेंटी परसेंट के मार्जिन्स कंपनी ने मेंटेन रखना का ट्राई किया था, लेकिन Q two F Y twenty three के बाद से जब एक मेजर कॉस्ट का इम्पैक्ट देखने को मिला due to the coal, coal and petcoke prices जो शूटअप हो गए, उसके बाद लॉजिस्टिक्स कॉस्ट भी बढ़ने लगा एंड फिर इवेंचुअली रॉ मटेरियल प्राइसेस में भी इन्फ्लेशन देखने को मिला। तो उस वजह से Q two F Y twenty three में uh, जो कंपनी के मार्जिन है वो काफ़ी ज़्यादा सबड्यूड रहे थे। अगर बात करें हम रियलाइजेशन की, सो रियलाइजेशन क्या होता है, जो हमारा सेल का जो रेवेन्यू जनरेट हो रहा है सेल से और जो क्वांटिटी सोल्ड कर रहे हैं हम, तो अगर if you divide the revenue divide by quantity तो जो नंबर आता है that is our realisation. So in common parlance हम इसे बता सकते हैं कि ये एवरेज सेलिंग प्राइस है, because there are multiple kinds of cement जो कंपनी बेचती है, मल्टीपल प्रोडक्ट्स है, तो उस वजह से जो एवरेज एक सेलिंग प्राइस देखने को मिलता है इन वेरियस जोग्राफीज, तो वो Q two F Y twenty four में फ्लैटिश रहा है, तो सिर्फ five thousand three hundred forty two से बढ़ के five thousand three hundred forty nine rupees पे आया है। लेकिन एक इंटरेस्टिंग पैरामीटर यहाँ पे कंपनी ने डिस्क्लोज किया है जो realisation versus total cost index है, तो Q two F Y twenty three से टोटल कॉस्ट तो कम हुई है, जो अगर इंडेक्स बेसिस पे है तो थ्री परसेंट का reduction Q two F Y twenty four में देखने को मिला। लेकिन अगर हम अक्टूबर 23 का चार्ट देखें तो जब तक कि कंपनी ने ये रिजल्ट अनाउंस किया तब तक का जो डेटा है तो वहाँ पे रियलाइजेशन में 5% इंक्रीज देखने को मिला है। So this is a very positive sign because काफ़ी टाइम से न्यूज़ भी आने लग गई थी कि टुवर्ड्स मिड ऑफ सितंबर कई सारी कंपनीज का एंड कई सारी जोग्राफीज में एक प्राइस हाइक्स का एक ट्रेंड देखने को मिला था एंड वही सिमिलर चीज़ यहाँ पे भी दर्शाता है कंपनी का ये इंडेक्स। सो एबिडा पर टन भी जैसे हमने देखा मार्जिन्स इम्पैक्ट हुए थे तो एबिडा पर टन भी इम्पैक्टेड रहा है जो लेकिन अगर हम Q two F Y twenty three से देखें तो एक रिकवरी यहाँ पे देखने को मिली है, nine fifty five rupees per ton का एबिडा कंपनी ने यहाँ पे जनरेट किया है। सो क्यू फोर में ऐसा क्या-क्या चीज़ें रही थी, कॉस्ट कौन से इम्पैक्ट कर रहे कि जो एबिडा सीक्वेंशियल बेसिस पे जो गिरा है तो उसकी क्या रीजन है तो वो हम अभी जानते हैं कि सबसे पहले जो लॉजिस्टिक कॉस्ट है तो लॉजिस्टिक कॉस्ट तो एक्चुअली थोड़ा कम हुआ है। तो two percent Y O Y and four percent Q Q basis पे आ, ये जो कॉस्ट है वो डिक्लाइन हुआ है on a per per ton basis. तो एंड लॉजिस्टिक कॉस्ट जो टोटल कॉस्ट है उसका 28 परसेंट फॉर्म करता है। एनर्जी कॉस्ट की अगर हम बात करें तो Q two F Y twenty four में एनर्जी कॉस्ट इज सबसे important factor, thirty five percent of the total cost is energy cost. And ये जो कॉस्ट है वो वाई ओ वाई बेसिस पे टेन परसेंट से गिरा है and Q O Q basis पे फोर परसेंट से गिरा है। उसके साथ साथ रॉ मटेरियल प्राइसेस है तो रॉ मटेरियल के जो कॉस्ट है वो इंक्रीज हुआ है, लगभग फोर परसेंट का इंक्रीज रॉ मटेरियल कॉस्ट की तरफ से देखने को मिला है। इसके अलावा जो अदर कॉस्ट है जैसे कि एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस हो जाते हैं, मेंटेनेंस वगैरह रिलेटेड जो एक्टिविटीज़ हो है या फिर जो कुछ अदर कॉर्पोरेट रिलेटेड एक्सपेंसेस है, तो क्यू वन के हिसाब से ये जो कॉस्ट है ये बढ़ गया है। So Q one F Y twenty four में six eighty three rupees per ton का ये कॉस्ट आया था, तो ये बढ़ के एट सिक्सटी टू रुपीज़ पे आ गया। तो इसके कुछ रीजंस ऐसे कि फर्स्टली जो वॉल्यूम सेल है वो कम हुआ तो ऑपरेटिंग लिवरेज के वजह से ये नंबर बढ़ गया है। सेकेंडली कंपनी ने कुछ एडिशनल, एडिशनल बोनसेस दिए थे अपने एम्प्लॉयज़ को, तो उस वजह से भी ये कॉस्ट में इम्पैक्ट आया है। एंड जो कंपनी अपना सीजनल मेंटेनेंस करती है क्यू टू में, तो वो भी एक एडिशनल कॉस्ट होता है क्यू टू में, जिससे अदर कॉस्ट जो है वो बढ़ गया है। तो इन सभी फैक्टर्स को अगर हम देखें तो उस वजह से Q two F Y twenty four में other cost per ton has increase from six eighty three to eight sixty two rupees. तो अगर हम अभी कंपनी के Valuations की बात करें तो मार्केट कैप लगभग ढाई लाख करोड़ के आसपास का है। एंड जो पी रेशियो आता है इस रिजल्ट के बाद, इस रिजल्ट के नंबर्स अगर इनकॉर्पोरेट कर दे तो उसके बाद 43 का पी रेशियो आ रहा है कंपनी का एज ऑफ नाइनटीन अक्टूबर 2023। जो मीडियन लेवल्स है उससे तो काफ़ी इंक्रीज देखने को इंक्रीज देखने को मिल रहा है कि थोड़े प्रीमियम लेवल पे Valuations करेंटली ट्रेड हो रहे हैं। इसके कुछ रीजंस ऐसे कि जो मीडियन पी के पहले जब हम देखें कि ये जो कॉस्ट सिनेरियो का जब इम्पैक्ट आया उसके पहले Valuations इतने नहीं हुआ करते थे, जो सबड्यूड अर्निंग्स हो गई है उस वजह से पी रेशियो इन्फ्लेट हुए हैं। एंड सेकेंडली एक थोड़ा सा अभी मार्केट भी जैसे ऑल टाइम हाई पे तो स्टॉक प्राइस में भी काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट देखने को मिला। सो वन ईयर में 35% का रिटर्न UltraTech Cement के स्टॉक ने दिया है, तो उस वजह से भी एक थोड़ा सा री रेटिंग फैक्टर यहाँ पे भी दिखाई दे रहा है। तो अगर हम पीबी रेशियो की बात करें तो पीबी रेशियो लगभग 4.27 टाइम्स है and EV by EBITDA 22 times पे ईवी बाय एबिटा पे ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो this was all about the company's results. तो ऐसे ही और रिजल्ट एनालिसिस और साथ ही साथ फंडामेंटल एनालिसिस के लिए Yadnya Investment Academy के साथ बने रहिए। और आपको अगर ये वीडियो पसंद आया तो इसे ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिए। Thank you so much.